सो फ्रेंड्स, आइए स्टार्ट करते हैं अपना आज के वीडियो को। Budget 2022-23 में अब आपके लिए एक और नया टैक्स यहाँ पे लाया जाएगा, जहाँ पर income tax नहीं सर, आपके Expenditure पे टैक्स लगेगा, तो उसको हम कहेंगे सर टैक्स Expenditure. क्या है टैक्स Expenditure, आइए समझते हैं पूरा कॉन्सेप्ट है, क्यों ये जनरेट हुआ है, टैक्स Expenditure कहाँ से जनरेट हुआ है, किस वजह से ये जनरेट हुआ, आइए हम आपको बताते हैं सर। टैक्स रेट यहाँ पर इंडिया में लगती है सर एज पर गवर्नमेंट, यहाँ पे पार्लियामेंट के अंदर जो बिल है, फाइनेंस बिल है, वो पास करवा के, जिसके अंदर समझ लीजिए जैसे जीएसटी की रेट्स है जो फिक्स करती है, income tax की जो रेट है यहाँ पे फिक्स करी जाती है, income tax की रेट फिक्स करी जाती है, कस्टम की जो रेट है वो फिक्स करी जाती है, वो पार्लियामेंट के अंदर फाइनेंस बिल के अंदर फिक्स करी जाती है, उसको आप कहेंगे potential rate sir. Potential rate है thirty percent, ten percent, eighteen percent GST के अंदर ट्वेल्व परसेंट, तो ये पोटेंशियल रेट है जो गवर्नमेंट यहाँ पे फिक्स करती है। बट जो एक्चुअल टैक्स यहाँ पे जमा होता है, जो टैक्स पेयर से जो एक्चुअल टैक्स जमा होता है गवर्नमेंट के खाते में जो आता है वो डिफरेंट होता है। तो यहाँ पर जो है जो पोटेंशियल रेट है और जो एक्चुअल रेट है, जो एक्चुअल रेट जो टैक्स पेयर भरता है, सरकार को जमा करवाता है टैक्स, और गवर्नमेंट के फंड के अंदर जो जाता है वो पैसा, और जो गवर्नमेंट फाइनेंस बिल के अंदर जो टैक्स एस्टिमेट करती है, पोटेंशियल रेट हम जिसे कहेंगे, उसमें फर्क होता है। उस फर्क को यहां पर कहेंगे टैक्स Expenditure सर। क्या कहेंगे? उस फर्क को यहां पे टैक्स Expenditure कहेंगे। एग्जाम्पल के थ्रू अगर मैं आपको समझाऊं तो अगर टैक्स Expenditure क्या हो गया सर, फॉर्मूला क्या हो गया sir, potential rate minus actual rate. समझ लीजिए ग्यारह सौ करोड़ गवर्नमेंट ने एस्टिमेट किया था कि ग्यारह सौ करोड़ जो है गवर्नमेंट के खाते में आएंगे और वो ग्यारह सौ करोड़ आगे इकोनॉमी में यूज होंगे। बट एक्चुअली टैक्स पेयर ने कितने यहां पर गवर्नमेंट के खाते में आए, वो आए आठ सौ करोड़। तो यहां पर जो डिफरेंस आया तीन सौ करोड़ का, इसे कहेंगे सर टैक्स Expenditure. यानी ये गवर्नमेंट का, क्या ये गवर्नमेंट का लॉस है, क्या ये गवर्नमेंट को पैसा इतना नहीं मिला, और नहीं मिला तो क्यों नहीं मिला, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर ये इतना पैसा जो तीन सौ करोड़ है वो कहां गया, वो गवर्नमेंट तक क्यों नहीं आया? जब गवर्नमेंट ने रेट पार्लियामेंट में बिल के अंदर जब गवर्नमेंट ने टैक्स रेट लगा दी तो उस हिसाब से वो पैसा क्यों नहीं आया? तो उसका एक बहुत बड़ा रीजन है, वो है sir exemptions. Government different different types के एग्जम्पशंस देती है, कंसेशनल देती है, रिबेट देती है, डिडक्शन देती है, क्रेडिट फैसिलिटी देती है, इंसेंटिव देती है। तो गवर्नमेंट ये सभी टाइप के exemption, concessional, rebate, deduction, deduction जैसे मैं आपको एग्जांपल बताऊं तो एटीसी के डिडक्शन, एलआईसी प्रीमियम के डिडक्शन, एटीडी के, मेडिक्लेम के डिडक्शन, अगर कोई घर लेता है लोन पे तो उसके इंटरेस्ट और उसके प्रिंसिपल पे डिडक्शन, पीपीएफ का डिडक्शन, पीपीएफ <clears throat> का डिडक्शन, उसके अलावा और भी बहुत सारे ऐसे डिडक्शन है, एग्जम्पशन है जो दिए जाते हैं टैक्स पेयर को। कॉर्पोरेट टैक्स की, कॉर्पोरेट टैक्स के अंदर बता दे तो टैक्स बेनिफिट मिलता है अगर कोई रिमोट एरिया में इंडस्ट्री जो है डेवलप करता है तो।
उसी के साथ एस जेड एरिया के अंदर कोई डेवलप करता है तो उसमें वहाँ पर एग्जम्पशंस दिया जाता है। हंड्रेड हंड्रेड परसेंट भी यहाँ पे जो एग्जम्पशन दिया जाता है, टेन ईयर बेनिफिट दिया जाता है। तो यहाँ पर एग्जम्पशन और टैक्स बेनिफिट देने के वजह से यहाँ पर क्या हो रहा है सर, 1100 करोड़ का जो एक्चुअल टैक्स रेट हो रहा है वो कम होकर 800 करोड़ हो रहा है। Because इसके अंदर जो टैक्स पेयर है, एटीसी का डिडक्शन ले लिया डेढ़ लाख का, उसके बाद वो टैक्स जमा करवाता है। जो इनकम होती है एटीसी के डिडक्शन के बाद जो इनकम होती है उस पर वो टैक्स भरकर गवर्नमेंट को जाता है सर। तो उसमें डिफरेंशियल रहता है, तो इस डिफरेंशियल को कहते हैं टैक्स Expenditure. एक तरफ से ये लॉस नहीं है, बट एक तरफ से ये रिफॉर्म ऑफ रेवेन्यू, जो रेवेन्यू जो है, जो रिसोर्सेस है, जो गवर्नमेंट खुद से डायरेक्टली यहाँ पे रिसोर्स पे खर्चा ना करते हुए इनडायरेक्ट वे में टैक्स पेयर कर रहा है यहाँ पे रिसोर्सेस पे खर्चा, समझ रहे हैं? यहाँ पे डायरेक्टली जो गवर्नमेंट अगर ये फंड, ये 300 करोड़, जो 300 करोड़ हम आपको बता रहे हैं जो डिफरेंस है, अगर ये गवर्नमेंट के फंड के अंदर जाता तो गवर्नमेंट ये 300 करोड़ जो है इकोनॉमी में लगाती, तो Expenditure करती, बट ये 300 करोड़ यहाँ पे टैक्स Expenditure बन जाता है due to this exemption, concessional rate deduction की वजह से। एंड ये 300 करोड़ यहाँ पर जो टैक्स पेयर के थ्रू इनडायरेक्ट वे में जो इकोनॉमी में लग रहा है, तो ये डिफरेंस को कहते हैं सर टैक्स Expenditure. 2006-7 में बजट में जब आया था तो ये टैक्स Expenditure डिस्कस हुआ था सर। उसके बाद लगातार हर फाइनेंस बिल के अंदर, हर फाइनेंस बजट के अंदर इसका जिक्र होगा, अस, जिक्र हो रहा है a statement of revenue foregone. तो स्टेटमेंट ऑफ रेवेन्यू फोरगोन में सभी डिटेल दी जाएगी कि किस वजह से कितना कितना कंसेशन लिया गया है, कितना टैक्स जो नहीं पहुँच पाया है गवर्नमेंट के पास, पिछले साल का टैक्स फोरगोन क्या था, इस साल का टैक्स फोरगोन क्या था, ये सारी डिटेल उसके अंदर दी जाती है। अब धीरे धीरे जो बजट आने वाला है जिसके अंदर अब सरकार क्या करेगी, अब सरकार ये सभी डिडक्शन, एग्जम्पशंस ये हटा देगी सर, ये बहुत कम कर देगी, because बहुत ज्यादा डिडक्शन, बहुत ज्यादा एग्जम्पशन ये देने के चक्कर में गवर्नमेंट के पास जो फंड है वो एज पर द बजट या पोटेंशियल रेट के हिसाब से नहीं आ पा रहा, तो फंड नहीं आ पा रहा और वो फंड जो है वो इकोनॉमी में यूज नहीं हो पा रहा है। तो यहाँ पर अब जो गवर्नमेंट है इसको लाने वाली है एंड टैक्स Expenditure को यहाँ पे लाने वाली है एंड जो एग्जम्पशन दिए जा रहे हैं, कंसेशनल दिए जा रहे हैं, उनको यहाँ पे कम कर दिए जाएँगे। एक तरफ से जो इनडायरेक्ट था उसको अब डायरेक्ट, ये डायरेक्ट Expenditure भी आप कह सकते हैं सर। ये टैक्स Expenditure जो है वो डायरेक्ट Expenditure अब होने वाला है। तो ये बजट के अंदर इसका अनाउंसमेंट होगा।
जो देखना होगा कि टैक्स Expenditure लाने वाली है गवर्नमेंट या नहीं लाने वाली है। तो ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है because यहाँ पर सभी देशों में यहाँ पे देखा गया है देखा गया है कि जहाँ पर ज़्यादा टैक्स Expenditure है, यानी कुछ देशों में यहाँ पे जो पोटेंशियल रेट है उसके मुकाबले जो एक्चुअल रेट है बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस हैं, तो उन कंट्रियों में टैक्स Expenditure इंप्लीमेंट किया गया है। बट अभी तक इंडिया में टैक्स Expenditure इंप्लीमेंट नहीं किया है, बट बजट में, आने वाले बजट में हो सकता है इंप्लीमेंट हो जाए। तो टैक्स Expenditure बेसिकली वो रिसोर्सेस जो टैक्स पेयर इकोनॉमी को दे रहे हैं थ्रू डिडक्शन, एग्जम्पशंस, कंसेशनल, उनको कम, उनकी जो लाइफस्टाइल है वो बनी रहे, उसके लिए सरकार ने उनको छूट दी गई है, क्लास ऑफ पर्सन्स को यहाँ पे छूट दी गई है। तो वो सब छूटें अब जो है गवर्नमेंट वापस लेने वाली है। और अब जो है गवर्नमेंट जो फंड है, जो टैक्स Expenditure है, वो अब वापस खींचने वाली है। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट है टैक्स Expenditure का जो हमने आपको डिटेल में समझाया। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है इसके रिगार्डिंग तो नीचे मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करेगा। धन्यवाद।